नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे Hindi YouTube channel HighAndHigh Education में स्वागत है। आइए दोस्तों, अब बात करते हैं आज के इस टॉपिक पर जो शिक्षकों से जुड़ी हुई है। जी हाँ दोस्तों, अब साल में दो बार राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा नेट की तर्ज पर होगा अध्यापक पात्रता परीक्षा Tet की परीक्षा। मिली जानकारी के अनुसार हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड ने राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा के तर्ज पर अब साल में दो बार अध्यापक पात्रता परीक्षा लेगी। शेड्यूल के तहत जून और नवंबर में परीक्षाएं होंगी। बोर्ड के इस फैसले से जेबीटी और बीएड पास पचास हजार से अधिक बेरोजगार युवाओं को अध्यापक बनने की पात्रता हासिल करने का अवसर मिलेगा। शास्त्री भाषा अध्यापक, पंजाबी व उर्दू भाषा अध्यापक बनने की पात्रता युवा साल में दो बार हासिल कर सकेंगे। राष्ट्रीय पात्रता परीक्षा भी वर्ष में जून व दिसंबर में दो बार आयोजित की जाती है। NET Central Board of Secondary Education की ओर से आयोजित करवाई जाती है। जून में होने वाले अध्यापक पात्रता परीक्षा की पहली से 21 मई तक ऑनलाइन आवेदन लिए जाएंगे। जून में आयोजित किए जाने वाले शिक्षक पात्रता परीक्षा का शेड्यूल भी जारी कर दिया गया है। इसके तो वास्तव में वहाँ के सरकार द्वारा यह उठाया गया कदम सराहनीय है और वहाँ के बेरोजगार युवाओं ने, जिन्होंने शिक्षक बनने के लिए अपने आप को तैयार किया है, उन्होंने भी इसकी प्रशंसा की है। क्या इस तरह से अन्य राज्य को भी कदम उठाना चाहिए और साल में दो बार शिक्षक पात्रता परीक्षा आयोजित करनी चाहिए? इसके लिए आप कमेंट्स के माध्यम से अपना सुझाव ज़रूर दें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर एक नई टॉपिक के साथ उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए विदा चाहता हूँ। जय हिंद, जय भारत।